दोस्तों, XHealth Care में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त हकीम खान। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने जा रहा हूं मैं shilajit gold capsule के बारे में। अक्सर आपने इस कैप्सूल के बारे में यूट्यूब पर बहुत सुना होगा, लेकिन जो आज मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूं इस कैप्सूल के बारे में वो बहुत यूनिक होगी और आपने शायद ही सुना होगा। ठीक है, आप comment section में कमेंट करके बता सकते हैं मुझे इस बारे में, क्योंकि इसमें पांच इसके ऐसे फ़ायदे बताऊंगा जो कि लाजवाब है इसके, जो कि आपको कोई नहीं बताएगा। अक्सर इसको लोग सिर्फ Vaivahik jivan में आने वाली कमजोरी के बारे में इसको इस्तेमाल करते हैं और जानते हैं कि भाई ये Vaivahik jivan में अगर परेशानी चल रही है मर्द की तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि कौन कौन सी परेशानियां चल रही रहती है, कुछ लोगों को जो है सही से अपनी बीवी को संतुष्ट ना कर पाना, टाइमिंग की समस्या होती है कुछ मर्दों को जिन्होंने पहले बचपन में गलतियां की होती है और अब जो है वो निराश है अपने जीवन से और अपने साथी के साथ अनबन बनी रहती है। टाइमिंग की समस्या को लेकर आप संतुष्ट नहीं कर पाते हैं, तो उस समस्या के निदान के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। वो इसका एक पहलू है। इसके अलावा भी इसके चार मैं फ़ायदा आपको और बताऊंगा जो कि ये करता है। दूसरा जो फ़ायदा है इसका सबसे बेहतरीन वो है इम्यूनिटी को बूस्ट करता है ये। अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, आप बार बार बीमार पड़ते हैं, तो आप इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको नज़ला जुकाम सर्दी लगी रहती है, हमेशा परेशान रहते हैं आप, तो ये क्या है कि आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, तो उसको सुधारने के लिए भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा आपकी इस बॉडी को स्ट्रेंथ देने का काम करता है, यानी अगर आपको कमजोरी महसूस होती है तो आप कमजोरी को दूर करने के लिए भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो जनरल वीकनेस होती है उसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा इसको वजन को मेंटेन करने में भी आपके ये बहुत ही बेहतरीन रामबाण चीज़ है। और आपका वजन एक स्तर पर है, आप चाहते हैं कि आपका वजन कम ना हो या फिर ज़्यादा ना हो, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों को नींद ना आने की समस्या रहती है, अक्सर लोग जो लोग ऑफिस में काम करते हैं या फिर जो लोग डेस्कटॉप पे काम करते हैं, तो उनको स्ट्रेस बहुत ज़्यादा रहता है। उनको जो है स्ट्रेस होने की वजह से उनके बाल भी सफ़ेद होने लगते हैं और कम उम्र में ही वो बूढ़े नज़र आने लगते हैं, झुर्रियाँ आने लगती हैं उनके चेहरे पर। तो वो लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके माइंड को रिलैक्स मिलेगा, आपके तनाव दूर होगा और इस आपको अच्छी नींद आएगी, ठीक है। और इससे क्या होगा कि जब आपको अच्छी नींद आएगी तो आपके जो चेहरे की जो झुर्रियाँ हैं वो भी कम होंगी, ठीक है। इसके अलावा टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करता है ये। टेस्टोस्टेरोन एक मेल हार्मोन होता है जो कि आपको पता ही होगा, क्योंकि अक्सर आप देखते हो जिन लोगों को दाढ़ी मूछ नहीं आती है एक उम्र के बाद भी, जैसे कि अठारह बीस साल के बाद भी, तो उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन की कमी होती है, जिसकी वजह से उनको दाढ़ी मूछ नहीं आती है। या फिर जो लोग सेक्स ड्राइव लंबी करना चाहते हैं, टेस्टोस्टेरोन वहाँ पर भी बहुत ही रामबाण चीज़ है, बिना उसके आप नहीं कर सकते। इसके अलावा जो लोग जिम जाते हैं, जिम जाते समय आपको जब आप जिम करके आते हो एक्सरसाइज, और अगर आपकी बॉडी रिकवर नहीं हो पाती है, दर्द होता है आपकी बॉडी में जो है, और फिर अगले दिन आपका जाने का मन नहीं करता है, तो भी आपका टेस्टोस्टेरोन कम है, आप वहाँ पर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे जिससे आपकी बॉडी रिकवर होगी और जल्दी आपको जो है अपनी बॉडी के अंदर फ़र्क महसूस होगा। इसके अलावा जॉइंट पेन में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको जॉइंट पेन रहते हैं लगातार कंटिन्यूसली, तो भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
और अगर सबसे बड़ा फ़ायदा जो मैं आपको पहले भी बताया था और दोबारा से बता देता हूँ, जिन लोगों ने बचपन में गलत काम किए हैं जिसकी वजह से उनकी शादीशुदा ज़िंदगी आज नर्क बनी हुई है और वो परेशान हैं। अक्सर लोग मेरे को बोलते हैं कि हम साहब हमारा तो जो है ये डिवोर्स होने वाला है क्योंकि मेरी बीवी संतुष्ट नहीं होती है, मेरी शादीशुदा ज़िंदगी बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो गई है, मैंने बचपन में गलत संगति में पड़ गया था जिसकी वजह से आज मुझे ये परेशानी झेलनी पड़ रही है। तो वो लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि यहाँ पर इसके जो है इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हैं जो कि इसको बहुत ही ख़ास बनाते हैं। तो यहाँ पर आप साफ तौर पर देख पा रहे होंगे इसके अंदर अश्वगंधा है जो कि आपको नींद लाने में, आपके तनाव को दूर करने में, आपके माइंड को रिलैक्स करने में सहायता करता है। अकरकरा है जो कि आपके अंदर तनाव लेकर आती है जिससे आपके जो इरेक्शन की समस्या है वो ख़त्म होती है। इसके अलावा इसमें कुमकुम है, इसके अलावा इसमें यशद भस्म जो कि मेन मेन चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ इसके अंदर, जो कि यशद भस्म है, रजत भस्म है और स्वर्ण भस्म है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। भस्म एक ख़ास महत्व रखती है आयुर्वेद में, क्योंकि अगर आपकी नॉर्मल हर्ब से कोई समस्या ठीक नहीं हो रही है तो फिर उसके बाद आपको भस्म का इस्तेमाल करना पड़ता है जिससे आपके अंदर ताकत ज़्यादा आती है, तो वो भी इसके अंदर पड़ी हुई है। और अगर मैं बात करूँ तो दो कैप्सूल इसमें एक्स्ट्रा दिए गए हैं वर्थ सिक्सटी फोर्टी सिक्स रुपीज़। और इसके अंदर वैसे तो द-, दस कैप्सूल का ये आता था डाबर का, लेकिन अब इन्होंने बारह कैप्सूल कर दिया क्योंकि दो एक्स्ट्रा दिए हुए हैं इन्होंने इसमें। और ये अगर आपको टोटल वर्थ की बात करूँ तो मैं ये आपको दो सौ पैंतालीस रुपये के आसपास का पड़ेगा, ठीक है, जो कि आपको किसी भी आयुर्वेद स्टोर से या फिर यूनानी स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। नहीं मिला तो आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पर से जाकर भी आप इसको बाय कर सकते हैं। बहुत ही आसान है इसको बाय करना, आप अमेजन फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा आपको ये। तो ये थी इसके बारे में जानकारी। अब आपको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, वैसे तो आपको इसको डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस्तेमाल करें, लेकिन आप अगर वैसे नॉर्मली इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो one capsule twice a day with milk ही मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसको सिर्फ दूध के साथ लें। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो, और आपको कम से कम ये दो महीने से ढाई महीने रेगुलर इस्तेमाल करना है। जादू वे करने वाला नहीं है कि आप चाहो कि एक दिन में दो दिन में असर हो जाएगा आपको इसको, नहीं, आपको कम से कम दो महीने तक इसको जरूर इस्तेमाल करना है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।